डॉक्टर बाबासाहिब आम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी ना चैतन्य स्टूडियो मा आपनो स्वागत छे मुँचु डॉक्टर विनोध माजी राना नमस्कार विद्याति मित्रों आजे आपने संस्कृत विशै मा जे विद्यार्थियोए मुख्य विशै संस्कृत नी पसंगी करी शे तेमने दिर्तिय वरश्मा तेमा पेपर पांच एटले के 205 तेनो कोड शे अने तेनी अंदर पर नुँ नाम अलंकार सास्त्र अने नाटिय साहितिय जेमा विभाग एक अलंकार सास्त्र नो परीचय अने काविय प्रकास उल्लास एक तेमा एकम त्रण आपड़े आचारिय मम्मठ काविय प्रकास नी इंदर उल्लास एकनी आपने विगते चर्चा करी गया हता जहमा प्रथम कारी का जैनो नाम शे मंगलाचरन अने स्वाविक है जहमा कवी नी शुष्टी अने ब्रह्मानी सुष्टी नी वाड़ करी है ती सबाविक से के कोई पन ग्रंथ नी निर्विज्य नपने परिपूर्ण थाए ते हेतु थी कवी पोताना ग्रंथ ना प्राणबे मंगलाचरन करता हुए शें तो अहीं आचारिय मम मट पन काव्य प्रकास मा प्रथम कारीका मा मंगलाचरन करी हती तिहार बाद आपड़े आजे उल्लास एक त्यमा कारीका बेनी विगत्य चर्चा करी शो तो विद्याथी मित्रो कारीका बेनी एंदर काव्य ना प्रयोजनो नी विगत्य आजे आपड़े चर्चा जोईये तो तेमा काव्य ना प्रयोजनो मुख्य छ गनाव्या श्या आचारिय मम्मटे तेमा कारीका मा एव कहिऊशे के इहा अभी धेयम सप्रयोजनम इत्या आह काव्यम यससे अर्थ कृते व्यवहार विदे सिवेत रक्षत आये सद्यह पर निर्वते कांता समित उपदेश तयो युजे अर्थात आवरुतिमा कालिदास आदिनाम इव यशह सरी अर्शादिनाम इव धनम राजादिनाम गत उच्च परी ज्ञानम अने आदित्या इतर मयुर आदिनाम इव अर्थ निवारनम शकल प्रयोजनम मौलिभूतम समन अंतरम एवं रशाज स्वादम सम अध्भूतम वगिलत्य विध्यां अंतरम आनंदम अर्थात अहे लोकक्तर वर्णनम निपूनम कवि कर्मह तत कांतेव सरस्ता अपादाने न अभीमुखी कृत्य रामादित इती वर्तितव्यम न रावनादीव इत्यादी उपदेशंच यथा योगम कवेहे सरदयस्यच करोती इती सर्वता तत्र यतनियम तो विद्ध्याथी मित्रों अहीं काविया ना प्रयोजोने विशे वाद करी शे अहीं वन्य विशय अटले के काविया प्रयोजोन युक्त शे एम कहे शें कारिका बेमा काविया ना प्रयोजोन जोयेतो काविय यस माटे विजु प्रयोजन धन माटे काविया ना नियान माटे अमंगलना निवारन माटे और तरतज परम आनननी प्राप्ति थाए ते मात अने प्रिय पत्नि नी जेम उपदेश आपहमाते चो प्रयोजण आचारे मममटे जनाव के उरुत्ती जुईत कालिदा स्वगेरीनी जेम यस श्रीहर्स वगेरेनी जेम धन अने धावक के बान वगेरेनी जेम आप ध्धानी अहीं विगते वाद करीशें। मुख्य व्यंजना व्यापार्णी जे प्रधान्ताने लिदे विलक्षन एवु जे काविय एटले लोकोक्तर वर्नन करवामा निपुन एवा कवेनु कारिय ते प्रिय पत्नेनी जेम रस निस्पती द्वारा अभीमुक करीने। राम वगेरीनी जेम वर्तवू। रावन वगेरीनी जेम नहीं। एम यथा योग्य कवीने अने सरदै भावक ने। उपदेश आपेशे माटे सरवथा तेमा उद्यम सिल रहवू जोईये काविय प्रकासमा वर्नित काविय ना प्रयोजोनों एक व्यवहारिक नियम छेके। प्रयोजन विना मुर्ख मानस पन कोई प्रवति करतो न थी ओतो। अर्थात प्रयोजनम मनुदिस्य मंदो अपी न प्रवततते माटे मममत काविय प्रकासमा मंगलाचरंपछी अर्थ अहीं फल प्राप्त करवानों शें इफ़लने उद्धेशिनेज काविया सरजन के काविया व्याचन नी प्रवोती था जो पर सुनिचित दरसावामां आवी होये तो एने प्राप्त करवानी इक्षा थी मनुष्य प्रवोत्त थाए मम्मटे अहीं काव्य ना छ प्रयोजोनों बताव्या शें काव्यम यससे अर्थ कुरुते व्यवहार विदे सिवेत रक्षत अए सद्य पर निर्वत अए कांता समेत उपदेश युजें तो आचारिय मम्मटे उल्लास एक नी इंदर बिजा नंबरणी कारिकामा 6 प्रयोजोनों दर्शा है वीआ यस प्राप्ति माटे अर्थ प्राप्ति माटे व्यविवार अग्ञ्ञां माटे अमंगलना नियुवारन माटे अने एक परण आनंदने पद्री पत्रम पत्नी मौनित उप्धेश हम कifiques रम मांका विया ग्रीलु प्रयोजन जो इये तो काव्यम यस से तो अही आचार्या ममटनू प्रथम प्रयोजन जे यस नी प्राप्ति माटे शे तेने विगते जो ये तो कावियनू सर्जन थाए शे वृत्ति मा अने आ प्रयोजन नू उदारन आपता मममट लखे छे काली दास आदिनाम इयों यशह अर्थात काली दास वगेरे कवियों ने जेम कावियना सर्जन थी महान यस नी प्राप्ति थाई शे ति हम्मेशा जानी तूशे एविज रिते कवियों ने पोताना काविय सर्जन मा थी अना यासे यस प्राप्ति थाई शे एनो अर्थ एम पन थाए के प्रतिभा विनानो कव लखे तो तेने यस्ट न मलें प्रती भावान कवियोंने जेवा के कालिदाश वगेरेने यस मल्यों शें यस उत्तम कवियर सर्जन्ती प्राप्त थाएशें तो विद्याति मित्रों आ काव्यानू प्रथम प्रयोजन छे काव्यानू आ प्रयोजन कवी ने लागू पड़े शे भावक ने नहीं ते कवी पक्स रहेलू छे कारण के कालीदास वगेवे कवियों हालमा उपस्तित न थी परंतू तुमना लखाईला ग्रंथो पोताना अक्षर देहे यस प्राप्ति कालीदास ने थाये शे तो आ प्रयोजन नुझे पक्स एक कवी पक्स रहेलू छे भावक पक्स न थी तेनी फल प्राप्ती कवी पक्षे शे त्यारे कावियनु आ प्रथम प्रयोजन आरी ते कवी नेज लागू पड़े शे भावक ने लागू पड़तो नथी होतू कवी नो नास्थाई शे पन तेनू काविय ते अमर बनी जाई शे माटेज कहिवायू शे के जयन्ती ते सुतक्रुती नो रससिद्धाह कवय नास्ती येसाम यशह काई जरा मरनम भयम तो अहिं सुंधर काविय नो शर्जक नित्य चिरन्जिवी बने शे, यहम ने यस के मरन नो डर रेतो नथी काविया म अर्थ कृते काविय नो शर्जन आ बिजू प्रयोजन शे के काविशन अर्थनि प्राप्ती माटे थाए शे गुरुत्ती मां मम्मट आ बिजा प्रयोजन ने समझाववा उदारे नाप्य छे कि श्रीहर्स आदी बानादी नाम इव धनम अर्थात अही जे श्रीहर्स वगेरे पासे थी बान वगेरे ने जेम धन प्राप्तत थयू हतु तेम काविये ना सर्जन थकी धननी प्राप्ति मां प्राचीन समय मां कई खोटु गनातु नहतु मम्मटे पन अही बाननू उदारे न आप्युशे अने बन्ने पोताना आश्रे दाता एवा राजा हर्स वदनना जीवननू चरित्र आलेखवा हर्स चरितनी रचना करी तेना बिजा उच्छवास मां बान लखे छे के तेन में राजाय मान प्रेम विश्वास ध्रव्य धन अ बदुझ पोताना प्रभावनी पराकाश्टा एप पहुचाड़े होतों कि तो अहीं काविय प्रविय प्रेजोनी नी वृत्ति मां जे बाना अधी नाम एवा सब्द वापर्योष्ट यह यह बड़े धावक अधी नाम यतले के धावक वगेरेनी जें एवो पाठ पन मलेशें विक्रम राजाना नवरत नो माना एक महा कवी काली दासने पन राजा विक्रमे दर्बार मा स्थाना प्यू हतू अने पंदीत राज जगनात तो दिल्ली ना दर्बार नो आश्रेलाई स्पष्ट लख्यू हतू के परो दिल्ली स्वरो वा जग्दी स्वरो वा मनो रथान पूरईतुम समर्थह अन्ये नुरुपालेही परी दीयमानम साकायम वा स्वाद वा लवनाय स्वाद वा अर्थाथ मुगल समराज पोताना मनो रतने पूर्ण करवा समर्थ छे एवु कही तेमनी प्रसंचा जगनात थे पन करी शें अत्रे ए उलेक निये छे के जें प्रती भावन कवीनेज यसनी प्राप्ति थाए शें प्रती भावन कवीने अर्थ धनलाब पन थाए शें माटे आ प्रयोजन पन मात्र कवीनेज लागू परेशें भावक ना पक्षे लागू परतु नधे होतु तो विद्याथी मित्रों हवे आपने त्रीजू प्रयोजन जोए कावियं वेवहार विदें अर्थाथ कावियं ए सर्जन ए वेवहारी ग्ण आपवा माटे पन अर्थाथ राजा वगेरे साथे ना योग्य विवहारदू ग्यान राजा वगेरे एतले के राजा उपडरांध तेना मंत्री सामान्य प्रजा वगेरे जन्ता ना आचार वगेरे नी सम्जन माटे पन काव्यनू सर्जन करवामा आवेशे सहित्यनू सर्जन मनुषिय जीवनमा सभ्यता अने गुनों ना उपार्जनमा अवश्य सहायरूप निवडेशे तो विद्यार्थी मित्रो अहीं आपनने आ काव्यना त्रिजा प्रयोजन मा एवु जानवा मलेशे के समग्र मानव जातने जीवनना पर्थदर्शक तरिके जगतनी वास्तिवीकता पाचलना जे गुड रहस्यों ते खोली आपेशे माट्या बाहिय जगतना व्यवहार रितो जे निती वगेरूनु ग्णियान एक कवी सरल ताथी आपी देशे तेनु उत्तम उदारं छे भर्तुहरीनु निति सतक जेमा आ उप्रांत महापुरूसोना चरित्र लेखन उत्तम कवियोनी रचनाव मा पठन्थी व्यवहारी ग्णियान मा स्वभाविक रितेज व्रुद्धी थाई शे तो विद्ध्यार्थी मित्रो आत्रिजू प्रयोजन पूर्ण थाई शे अहीं और चोथू प्रयोजन कावियम सीवेत रक्षत है अर्थात सीवती इतर एटले के अकल्यान दोख के संकटनो नाज करवा माटे पन कावियनू सर्जन थाई शे आत चोथो प्रयोजन ना उदा तरीके आचारिय मम्मट लखे छे के आधित्या एवं मयूर आधी नाम अनर्थ निवारानम अर्थात सुरिय वगेरे द्वारा मयूर कवी अनर्थ निवारन थयू हतु तेम सीव एटले के मंगल कल्यान अने इतर एटले के जुदू अहीं अमंगल नीक शती एटले नास काविय सर्जन थी अमंगल नो नास पन्सक्य शे एक दंत कथा मुझब मयूर ना नाम नो कवी बान नो भानो हत्तो अने बाने एक वार तेने कोड थवानो साप आपेलो तो आ मयूर कविये आ सापमा थी मुक्त थवा माटे तेने सुरिय सतक नी रचना करेले अने तेनी आ स्तोत्र रचनाथी प्रसंद थईने भगवान सुरिय तेनो कोड रोग दूर करेलो तो बाने पन पोता ना बे हाथ अहीं कापी ने चंडी सतक नी रचना करीने पोता ना बनने हाथ पाछा मेलव्या हाता एवी पन एक दंत कथा चे तो वली पंडीत राज जगनाथ गंगा लहरी नी रचना करीने तो मा गंगा ये प्रसंद थईने तेमने पोता नी गोधमा समाविली दा एवी पन कथा प्राप्त थाए शे काव्येना सर्जन थकी सर्जक ना अमंगलनु निवारन थयानी आवी घनी दंत कथाओ प्रचली चे एटले के कवीतो एना थी लाभानिवित थैलाज चे पन सहित्यकृतीना सर्जन थकी वाचक भावक के समस्त प्रजानुपन कल्यान एवा पन उदारोन छे तो विद्याथी मित्रो अहीं आपनने जे रामायन ना आदर्स पात्रों ना कथा द्रश्टांतो रजुकरी ने आजे पन परिवारुमा आंतर कलह दूर करवानों प्रयत्न थाए शे अहीं आपने पांचमूजे प्रयोजन छे कावियम सद्यह पर निर्वते आचारियम मते आ पांचमा काविय प्रयोजन मा एवु कहिँ छे के कावियनू सर्जन ए सिग्र परम आनंदनी प्राप्ति माटे करवा मा आवे शे तो आ पांचमा प्रयोजन ने समझावता तेवोजना वर्षे के सकल प्रयोजनम मौली भूतम समंतरम एवं रसास्वादन सम अध्भूतम विगलित एव यांतरम आनंदनम अर्थात सर्व प्रयोजनोमा स्रेष्ट सिर्मोर रस्ना आस्वाद साथे तरतत जन्मता अन्य सर्व विशयो ना अग्ण्यानने गाली देता एवा परम आनंदनी प्राप्ति माटे कावियनू सर्जन थाए शे तो विद्यार्थी मित्रो अहीं काविया माथी पन आपने परम आनंदनी प्राप्ति कई रिते थाए ते आचारिया ममठ आ पांचमा प्रयोजनमा जनावे शें कावियनू सर्वतम प्रयोजन अहीं आ प्रयोजनने मानवा मावे शें कारण के ज्यारे सर अदई भावक ने कावियना रस्नू आस्वाधन थाए शें त्यारे सत्वनों उद्वेक ठाए एक अखंड चिन्मई स्वप्रकास से आनंद उद्भवे तेमा वेद्यांतर वस्तुओना एकले के अन्यसांसारिक विशयोना स्पर्श्पन न होए अने आ आनंद तो ब्रह्मानंद सहोदर जेवो होए शें जाने के पर ब्रह्मानी प्राप्तिज थाई गई होए एवो तेना सगा भाही जेवो आनंद काविय थी आपनने जन्मतो जानवा मालेशें सहित्य दर्पन मा आ तेनी उल्लिख थाईलो आपनने जोवा मालेशें काविय वांचवाथी वाचक ने एक अनिव वर्चनिय आनंद नी प्राप्ति थाई अने ते साथेज ए अन्य विशयों सांसारिक परदार्थोती विमुख बनी जाए रस्ती तन्मय बनी आनंद विवोड थाई जाए ए अपेक्साए आम पांचमू आनंद रुपी प्रयोजन ए कवी पक्से नहीं पन भावक ना पक्से रहे लूँशें तेनी फल प्राप्ति भावक ने थाई शे जे कावियानू पठन करे शे वांचन करे शे तेने पक्से आप प्रयोजन रहे लूँशें हवे आचारिय मम्मटे कावियाना छट्टू प्रयोजन येटले के कावियं कांता समित उपदेश तयो हुझे आ कावियानू छट्टू अन्ने छेल्लू प्रयोजन आचारिय मम्मट जनावाशे जेम प्रीय पत्नी नी जेम उपदेश आपवा माटे पन कावियानू सर्जन ठाए शे आ अंतिम प्रयोजन समझाववा तेवो पोतानी वृति ममम्मट लखे शे त्रान प्रकाना उपदेश नो उल्लेक कर यो छे अने एमाती कांता समित उपदेश येटले के त्रिजा प् रयोजन तरीके दर्शाविशे वेद पूरान इतियास वगेरे माँ पन उपदेशो अपाया छे पन तेनी पद्धती भिन्न भिन्न छे अहीं वेद ना मंत्रो सिधे सिधा सब्दों मा आम्न करू जो ये एवी प्रभू एटले स्वामी नी माफक आग्निया पेशे दाखला तरीके स्वाध्यायो अध्येतव्यह माहिंस्यात्त सर्व भुतानी सत्यम्वदह धर्मंचर आ प्रभू एटलेके स्वामी द्वारा आपेलो उपदेश सब्द प्रदान उपदेश छे आग्न्या वचनों माँ सब्द अने तेनो वाचियार्थ महत्वना छे तेमनों पालन पन अनिवारिय शे अहीं बिजु जनावियु शे के पूरान और इत्यास मा वेदनी जेम मआत्रा सब्दनी प्रधान्ता नथी आग्न्यानों भाव नथी पन तेने बढले मित्र वत एटलेके मित्रनी जेम अही प्रेम भरी सला आपवामा आवी शे महा भारत पुराणों न मित्र भावे प्राप्त थाई सके चे कावियमा ज्या सब्द अने अर्थ बनने गौन बनी जाए तथा रश्ने प्रधान्ता मले त्या काविय बने शे कावियमा सब्द के अर्थ नहीं पन रश्नु प्राधान्य महत बनुछे माटे आचारिय मम्मट कहे छे के प्रिय पत्नीनी जेम सरस्ता अर्थाथ आनन्ने उत्पन करीने पतीने उपदेश माटे जे स्त्री अभीमुख बनावे छे म कावियपन राम वगेरी नी जेम बर्तवु जो ये नहीं के रावन वगेरी नी जेम आपने कावियम ना उपदेश माथी प्राप्त थाईश है आ चर्चाने आदारे आपने कही सकिये के वेद सास्त्र वगेरे सब्द प्रदान स्वामी नी जेम उपदेश करें पूरान इतिहाज अर्थ प्रदान मित्रनी जेम उपदेश करें काविय रश प्रदान प्रिय पत्निनी जेम उपदेश करें आम कावियनु आ छट्टू प्रयोजन ए कविना पक्षे नहीं परन्तु भावक ना पक्षे जलागू पडेशें कावियना प्रयोजन अंगे आजना संदरबे विचारीये तो अत्यारयमात्र कवि के भावकज काविय थी लाभानवित नती थया पणप्रकास को गाय को दविकडत्स को विवेच को पन कोई कविय रचेला काविय थी अनेक ρिते लाभानवित थया छे अने थता रहापन छे चर्चाने अंते अन्य आलंकारीको एपन पोतानी रिते काव्यना प्रयोजनों अंगे जे विचारना करी छे ते आपड़े जोईये तो तो सवप्रथम भामह लखे छे धर्मा अर्थ काम मोक्षेशू वैचक्षन्यम कलासूच प्रितिम करोती किर्तिम्च साधू काव्यम निशे एवनम अर्थात काव्यलंकार एक अने बेमा तेवो जनावेशे के बामह धर्म अर्थ काम अने मोक्षमा तथा कलाओ मा विचक्षन्ता तेमज प्रिति अने किर्तिने प्रयोजन गनावेशे हैं ज्यारे रुद्रत जनावेशे के यस धर्म अर्थ अनर्थो उपशम अने अस साधारन आनन्य काविये ना प्रयोजन तरीके तेवो दर्शावेशे त्यार बाद कवी भोज कहेशे कावियम रसन्मीतम कवी ही कूर्वन केर्ती प्रितिंच विदन दे बोज सरस्वती कंठा बरनमा तेवो नोदे छे अर्थात बोज मुझब रसान्मीत काविया करनारो कवी ते केर्ती अने प्रिती प्राप्त कहरे छे अने त्यार बाद आचारिय हेम चंद्र मुझब जो येतो आनंदने पामवा माटे यसने माटे अने कांता तुल्य उपदेश माटे रचाहे छे जेओ पोताना कावियाननू शाषन मा ते जनावे छे अने आचारिय विश्वनात कहे छे के कावियं चतुर्वर्ग एकले चार पुर्शाथोत नी प्राप्ती थया अल्प बुद्धी वालाने सुख आपवा माटे काविय रचाहे छे तो अहीं चतुर्वर्ग फल प्राप्ती ही सुखाद अल्प धियाम अपी काविय देह अहीं आरिते तेओ जनावे छे तो विद्याती मित्रों अहीं आपड़ा जे काविय प्रकाश ना बीजी कारिकामा काविय ना प्रयुजो नो आपने विगयते चर्चा करी अने त्यार बाद आगामी लेक्चर माँ आपने काविय नो एतुनी चर्चा करी शुँ अस्तु जयतु संस्कुरुतं जयतु भारतं धन्यवाद हो स्वाध्या यह पर्या मंता पहाँ स्वाध्या